नमस्कार छात्रों, अब समय है भाषा भारती पाठ तीन, आत्मनिर्भरता को सरल शब्दों में समझने का। प्रस्तुत पाठ एक नाटक है और इस नाटक के प्रमुख पात्र हैं हरीश, हरिशंकर का पुत्र, हरिशंकर, हरीश के पिताजी, शीला, हरीश की माँ। हरीश एक होनहार बालक है, वह बारहवीं कक्षा में पढ़ता है। हरीश बारहवीं कक्षा में अपने विद्यालय में प्रथम आया था, परंतु उसके माता पिता की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। वे आर्थिक तंगी के कारण बहुत परेशान थे। हरीश के माता पिता उसे आगे पढ़ाना चाहते थे, परंतु उनके पास उसकी कॉलेज की पढ़ाई का खर्च उठाने के लिए पैसे नहीं थे। हरीश को जब यह बात पता चली, जब उसने अपने माता पिता को उसके कारण परेशान देखा तो उसने उन्हें समझाया कि वह परेशान न हो, वो अपनी पढ़ाई का खर्च स्वयं उठा लेगा। हरीश ने बिना बहाना बनाए अपनी पढ़ाई का खर्च उठाने के लिए स्वयं कार्य किए। उसने पास ही एक कपड़े की दुकान पर हिसाब लिखने का कार्य किया। अपने बचे हुए समय में वह अपने दोस्तों के छोटे भाई बहनों को ट्यूशन पढ़ाता था। हरीश ने अपनी मेहनत से अपने कॉलेज के प्रथम सत्र में प्रथम स्थान भी प्राप्त किया। इस प्रकार हरीश ने अपने कार्यों द्वारा अपनी आत्मनिर्भरता का परिचय दिया और यह सिद्ध किया कि जहाँ चाह होती है, वहीं राह बनती है। तो मैं आशा करती हूँ आपको यह पाठ समझ आ गया होगा। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।